आज हम बनाने जारे बेजिटेबल कोर्मा ये एक साउथ इंडियन रैस्पी है इसके लिए हमें चाहिए एक कटोरी बीस जोकि बारीक छोटी-छोटी खटी उई गाजर एक कटोरी बारीक छोटी खटी बारीक प्याज छोटा-छोटा बारीक कट खटा हुआ एक एक टमातर छ श्वादं सार। काली मिर्च पाउडर आधा चम्मच। नारियल आधा चोटा-चोटा बारीक पारीक कटा हुआ। आधा चम्मच मिक्ची पाउडर। अद्रक लस्वन का पेश्ट एक चम्मच। खस खस एक चम्मच। जो की पहले से बिघो के रखना है। चना दाल भुनी हुई एक चम्मच, हल्दी पाउडर राधा चम्मच और डाल चिन्नी बड़ी लाइची, दो लोंग, दो छोटी लाइची सबसे पहले मिक्सी के जार में नारियल डालेंगे और पीस में डालेंगे खस-खस खस-खस को एक दो घंटे पहले बिगो के रखना पानी में ताकि अच्छे से पीस जाए और भुनी ही चना दाल एक चम्मच और सौंप एक चम्मच इन सबको एक साथ पीस लेंगे यह हमारा नारियल का पेस्ट पीस गया है अब इसको हम कटोरी में निकाल लेंगे अब हम गैस पे कड़ाई रखेंगे इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून तेल जब तेल गरम हो जाए तो इसमें डालेंगे हम बड़ी लाइची को थोड़ा क्रश कर लें अब डालेंगे दाल चिन नी छोटे चे दो टुकड़े हरी लाइची इसको भी मैंने क्रश किया हुआ दो तीन लोंग अब इसको थोड़ा सा पकाएंगे अद्रक का पेस्ट अब ने एक चम्मत थोड़ा सा इसको चलाएंगे अब डाल देंगे फिल प्याज अब डाल देंगे टमाटर को अच्की करा पकाएंगे अब इसमें डालेंगे हल्दी पाउड़र आधा सम्मत मिर्ची पाउड़र मिर्ची आप अपने इसाब से जाल सकते हो कम जादा अब इसमें डालेंगे गार्जर जोगिने फाले धोषी रखती हुआ अब दीस डाल देंगे अब इस सब्जिये को पंदरा मिर्चा भट को पकाएंगे थोड़ा साथ में पामी डालेंगे अब कपना देंगे पंदरा मिर्चा को पकने देंगे 15 मिनट हमारे हो चुके हैं सब्जी मारी पक चुकी है अब इसमें डालेंगे हम काली मिर्च पाउडर काली मिर्च डालना इसमें जरूरी है अब इसमें डालेंगे जो हमने बनाया था नारियल सोम खस खस पेस्ट पानी डाल देंगे थोड़ा सा अच्छे से मिलाएंगे पांच मिनट पक इसको पकड़ें देंगे यह हमारा कोर्मा थोड़ा गाड़ा है पानी इसमें थोड़ा सा ओड डालेंगे और इसको तेज आंच पर पांच मिनट पकाएंगे पांच मिनट हो चुके है यह हमारा बेज़िटेवल कोर्मा पक चुका है अब हम गैस बंद कर देंगे हमारा बेज़िटेवल कोर्मा खाने के लिए तयार है इसको आप जरूर ट्राइ करेंगे लच्छे प्रोंठे के साथ बहुती स्वादिश्ट लगता है थैंक्स फोर वाचिंग लाइक शेर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले